हमेशा जो आउटपुट CGST होता है, उसका बैलेंस पहले इनपुट CGST के साथ setoff किया जाएगा। अभी तक तो आपको क्लियर हो गया होगा कि हम इसे ब्रैकेट में क्यों शो करते हैं। इस तरह से setoff किया जाता है, क्योंकि हमने जो पे किया है वो ज़्यादा है और हमारे पास आया है वो कम है। Hello students, welcome to studynatic. मैं हूं पूजा मेहता और यहां पर हम class 11 के अकाउंट्स पढ़ रहे हैं, जिसमें मैं आपको गुड्स एंड सर्विस टैक्स मतलब GST को setoff करना बता रही हूँ। इससे प्रीवियस जो मैंने वीडियोस बनाए हैं उसमें मैंने पूरा setoff करना सिखाया है GST का। यदि आपने नहीं देखा है तो आप उसे देख लीजिए। फिर भी थोड़ा सा ब्रीफ में मैं आपको बता देती हूँ। जब भी कोई इनपुट GST होती है उसका मतलब होता है हम उस GST को पे कर रहे हैं, और जो आउटपुट GST होती है उसका मतलब है कि वो GST हमारे पास आ रही है। अब इनपुट GST को हम पे कैसे कर रहे हैं? हम पे कर रहे हैं जब हम कोई सामान खरीद रहे हैं तो हम उसके लिए पैसा दे रहे हैं। और आउटपुट GST हमारे पास कैसे आ रही है? क्योंकि हम कोई सामान बेच रहे हैं तो वो पैसा हमारे पास आ रहा है। तो इसलिए यहाँ पर इनपुट GST को आउटपुट GST के साथ setoff करना ज़रूरी है, क्योंकि हमें पता होना चाहिए कि हमारे पास पैसा GST का ज़्यादा आ रहा है या पैसा GST का ज़्यादा जा रहा है। इसके लिए हम आउटपुट GST के साथ इनपुट GST को setoff करते हैं। यहाँ पर ts grewal के मैं क्वेश्चन नंबर कौन से टेंथ और इलेवेंथ के illustration पहले मेरे इससे पहले वाले वीडियो में बना चुकी हूँ, आपने नहीं देखे हैं तो देख लीजिए। आज उसके आगे के illustration हम करने वाले हैं। बहुत ही इंपॉर्टेंट और बहुत ही प्यारा सा चैप्टर है ये, तो हम इसे स्टार्ट करते हैं। तो उससे पहले आप मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए। कोई भी डाउट है तो बिल्कुल बेफिक्र होकर कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। यहाँ पर मैंने क्वेश्चन लिख दिया है, देखिए इनपुट GST कितना दिया है, दो लाख पचास हज़ार IGST, तीन लाख CGST और SGST भी तीन लाख दिया हुआ है। उसी तरह से आउटपुट GST कितना दिया है, तीन लाख पच्चीस हज़ार, दो लाख और दो लाख। अब हमें किसी तरह का कोई कंफ्यूजन ना हो तो हम यहाँ पर सामने लिख देते हैं पे और यहाँ पे लिख देते हैं कम। अब यहाँ पर हम सॉल्यूशन करने के लिए क्या फॉर्मेट बनाएंगे, हमें तो आता ही है इसका फॉर्मेट बनाना। पहले मैं यहाँ पर लिखूंगी पर्टिकुलर्स, फिर यहाँ पर IGST, CGST और SGST। क्लियर है मैडम? आपने यदि पहले वाले illustration किए हैं तो आपको फॉर्मेट आता ही होगा। ठीक है, अब क्या दिया है, सबसे पहले हम किसके साथ मेंशन करते हैं, सबसे पहले हम आउटपुट GST के साथ मेंशन करते हैं। तो मैं यहाँ पर लिख दूंगी आउटपुट GST आउटपुट gst ठीक है, सबसे पहले आईजीएसटी देखेंगे हम, वो लाख पच्चीस हज़ार। इसे हम ब्रैकेट में क्यों लिखते हैं? क्योंकि आउटपुट gst जो होती है ना आती है हमारे पास, लेकिन ये हमारी क्या होती है, लाइबिलिटी होती है, मतलब ये हमें गवर्नमेंट को चुकानी है, तो इसलिए इसे ब्रैकेट में दिखाते हैं कि भैया ये हमारे पास खुद की नहीं है, इसे हमें देना है, इसलिए हमने यहाँ पर इसे ब्रैकेट में लिख दिया। अब सीजीएसटी कितना दिया है, दो लाख, इसे भी इसी तरह ब्रैकेट में लिखेंगे। और एसजीएसटी कितना दिया है, दो लाख, इसे भी इसी तरह ब्रैकेट में लिखेंगे। अब सबसे पहले किसको setoff करेंगे, सबसे पहले आईजीएसटी को setoff करेंगे। तो मैं क्या कर दूंगी, लेस कर दूंगी input आईजीएसटी और लिख दूंगी setoff. अब आईजीएसटी कितना दिया है, दो लाख पचास हज़ार दिया है, मतलब हमने पे कम किया है और हमारे पास आया ज़्यादा है, ठीक है ना। हमने पे दो लाख पचास हज़ार किया है और आया तीन लाख पच्चीस हज़ार है, मतलब अभी भी हमारे पास कितना बैलेंस बचा है, पिछहत्तर हज़ार बैलेंस बचा है। तो ये बैलेंस अभी हमारे पास बचा है, इसलिए इसे भी हम ब्रैकेट में शो करेंगे। यहाँ पर तो जो पहले का बैलेंस है उसे वैसा का वैसा लिख देंगे। ठीक है मैडम, यहाँ तक भी क्लियर हो गया। अब क्या दिया है, अब जो ये बैलेंस है इसे मैं यहाँ पर लिख दूंगी बैलेंस। अब मैं क्या करूंगी, ये जो दो लाख रुपए का सीजीएसटी है उसे किसके साथ setoff करूंगी, input सीजीएसटी के साथ। तो input सीजीएसटी कितना है, तीन लाख है। यहाँ पर अभी नील ही लिख देते हैं और यहाँ पर भी क्या करते हैं, तीन लाख के साथ setoff कर लेते हैं। ठीक है ना, ये हमने setoff कर दिया, बैलेंस setoff. ओके, तो अब जब हमने इसे setoff किया, देखो यहाँ पर आउटपुट gst दो लाख आया है, यहाँ पर आउटपुट gst भी दो लाख आया है, लेकिन ये सीजीएसटी है, ये एसजीएसटी है। तीन लाख और तीन लाख input है, तो यहाँ पर तीन लाख और तीन लाख को हम setoff करेंगे। जब माइनस करेंगे तो यहाँ पर एक लाख आएगा, यहाँ पर एक लाख आएगा। अब इसे हम ब्रैकेट में नहीं लिखेंगे, क्यों नहीं लिखेंगे, क्योंकि हमने जो पे किया है वो ज़्यादा है और हमारे पास आया है वो कम है, तो हमें एक लाख ये वाले और एक लाख ये वाले दोनों इनको setoff करना पड़ेगा, लेकिन ये दोनों आपस में setoff नहीं कर सकते हैं, ये हमें पता है ना। कभी भी सीजीएसटी एसजीएसटी के साथ setoff नहीं करता और एसजीएसटी सीजीएसटी के साथ setoff नहीं करता। तो पहले जो आईजीएसटी का ये पिछहत्तर हज़ार का बैलेंस बचा है, ये अभी अब ज़्यादा पैसा बचा है ना आया हुआ आईजीएसटी के पास, तो वो पहले किसका setoff करेगा, पहले वो सीजीएसटी का setoff करेगा, एसजीएसटी का नहीं करेगा, पहले वो सेंट्रल गवर्नमेंट का setoff करेगा। तो यहाँ पे एक लाख में से जब वो पिछहत्तर हज़ार का setoff करेगा तो उसके पास अभी भी पच्चीस हज़ार रुपये उसे मार्केट से लेना बाकी रहेगा, तो इसे यहाँ डेबिट करके रिसीवेबल लिख देंगे। और यहाँ पे तो भैया कुछ setoff हुआ ही नहीं, कुछ पैसे ही नहीं बचे अब आईजीएसटी के पास, तो यहाँ पे एक लाख का एक लाख लिख देंगे डेबिट करके और इसे रिसीवेबल लिख देंगे। अब रिसीवेबल क्यों लिखते हैं, देखो रिसीवेबल इसलिए शो किया जाता है क्योंकि जो है एक लाख में से हमने पिछहत्तर हज़ार आईजीएसटी बचा था उसके साथ setoff कर लिया, लेकिन पच्चीस हज़ार रुपये अभी भी सीजीएसटी को हमें मार्केट से लेना बाकी है। क्यों? क्योंकि जो आया था वो दो लाख आया था, पे हमने कर दिया तीन लाख, तीन लाख में से हमने जब दो लाख को माइनस किया तो एक लाख बचा, और एक लाख में से हमने पिछहत्तर हज़ार किससे ले लिए? आईजीएसटी से ले लिए। फिर भी अभी पच्चीस हज़ार कम है सीजीएसटी, इसलिए इसे हम रिसीवेबल करेंगे और डेबिट कर देंगे क्योंकि ये अभी हमारे पास कलेक्ट होना बाकी है। इसी तरह हम एसजीएसटी के पास जाएंगे। एसजीएसटी तो किसी से setoff कर ही नहीं सकता। यदि आईजीएसटी के पास पैसा बचता तो एसजीएसटी आईजीएसटी से setoff कर लेता, लेकिन आईजीएसटी के पास पैसा बचा ही नहीं, सिर्फ पिछहत्तर हज़ार बचा था जो उसने किससे setoff कर लिया? सीजीएसटी से setoff कर लिया। तो उसे तो पूरा एक लाख का एक लाख अभी एसजीएसटी और कलेक्ट करना है, रिसीव करना है, इसलिए इसे रिसीवेबल लिख देंगे। अब इसकी करेंगे हम जनरल एंट्री। जैसा कि मैंने अपनी प्रीवियस वीडियो में जो इससे पहले वाले illustrations किए थे उसमें भी बताया था कि जो setoff की जनरल एंट्रीज होती है ना, वो हमेशा जो अमाउंट setoff किया गया है उसकी होनी है। मतलब आप कंफ्यूज नहीं हो जाना कि किसकी हमें setoff एंट्री करनी है। जो अमाउंट हमने यदि setoff किया है, input gst को यदि हमने सीजीएसटी के साथ किया है तो उसकी एंट्री बनेगी, यदि एसजीएसटी के साथ किया है तो उसकी एंट्री बनेगी, सीजीएसटी को सीजीएसटी के साथ setoff किया है तो उसकी एंट्री बनेगी, और एसजीएसटी को एसजीएसटी के साथ setoff किया है तो उसकी एंट्री बनेगी। तो यहाँ पर हमने सबसे पहले क्या setoff किया था? आईजीएसटी को, input आईजीएसटी को आउटपुट आईजीएसटी के साथ setoff किया था। Output IGST account debit to input IGST। ठीक है, कितना setoff किया था सबसे पहले? हमने दो लाख पचास हजार रुपए का setoff किया था ना। हाँ मैडम, दो लाख पचास हजार का किया था। फिर क्या किया था हमने? सीजीएसटी को सीजीएसटी के साथ setoff किया था, मतलब input सीजीएसटी को आउटपुट सीजीएसटी के साथ setoff किया था, तो बस उसकी एंट्री कर देंगे। Output CGST account debit to input CGST. कितना अमाउंट किया था? ये दो लाख रुपए हमने setoff किए थे, तो इस दो लाख रुपए को लिख देंगे। इसी तरह फिर हमने input एसजीएसटी को आउटपुट एसजीएसटी के साथ setoff किया था, तो यहाँ पर मैं लिख दूंगी output SGST account debit to input SGST. कितना किया था? ये भी दो लाख किया था। और फिर याद कीजिए हमने क्या setoff किया था, आपके पास तो पहले का लिखा होगा ना, आप देखिएगा सेवेंटी फाइव थाउजेंड को हमने सीजीएसटी, मतलब जो सीजीएसटी का अमाउंट बचा था उसे हमने आईजीएसटी के साथ setoff किया था, तो मैं यहाँ पर लिख दूंगी output IGST Account debit to input CGST, कितना अमाउंट? 75,000। क्लियर हो गया ना? इस तरह से यहाँ पर ये जनरल एंट्रीज बनेगी, इन्हें नोट कर लीजिए। इसके बाद हम नेक्स्ट illustration, illustration नंबर 13 देखेंगे। देखिए यहाँ पर इनपुट gst और आउटपुट gst दिया है और आईजीएसटी, सीजीएसटी और एसजीएसटी दिया है। तो उसी तरह से हमने जैसे अभी सॉल्यूशन के लिए बनाया था फॉर्मेट, वैसा ही फॉर्मेट बना लेंगे। पर्टिकुलर्स, इनपुट, इनपुट नहीं, आईजीएसटी, सीजीएसटी और एसजीएसटी। क्लियर? अब इसे बनाने के बाद हमें ओके, सबसे पहले आउटपुट gst किसको setoff करेंगे? आउटपुट आईजीएसटी को इनपुट आईजीएसटी के साथ। तो आप करिए, यहाँ पर लिखिए आउटपुट gst. gst ही शो करना पड़ता है क्योंकि फिर हम जब यहाँ पे लिखेंगे तो ऑटोमेटिकली पता चल जाएगा कि आईजीएसटी है, सीजीएसटी है या एसजीएसटी है। तो यहाँ पर जो पे किया है वो 2,50,000 किया है और जो आया है वो 4 लाख आया है। तो भैया 4 लाख को पहले हमें ब्रैकेट में शो करना पड़ेगा। उसी तरह से सीजीएसटी में 2 लाख हमें ब्रैकेट में शो करना पड़ेगा और एसजीएसटी भी हमें 2 लाख ब्रैकेट में शो करना पड़ेगा। अब हमने यहाँ पर gst ज़्यादा कलेक्ट किया है और हमारे पास से कम गया है, तो यहाँ पर मैं माइनस क्या कर दूंगी, setoff input आईजीएसटी कितना, 2,50,000। जब 4 लाख में से मैंने 2,50,000 माइनस किया तो अभी भी मेरे पास 1,50,000 रुपये बचा है। क्या बचा है? आउटपुट आईजीएसटी, मतलब 4 लाख में से मैंने setoff क्या कर दिया, 2,50,000 कर दिया। क्यों? क्योंकि वो मैंने पे किया था, लेकिन उसके बाद अभी भी मेरे पास कलेक्ट है, मेरे पास रखा हुआ है कितना, 1,50,000। लेकिन यहाँ सीजीएसटी पे कुछ भी नहीं करा अभी हमने। अब हम यहाँ पे जो ये बैलेंस आया है वो लिख लेंगे, यहाँ पर 2 लाख का 2 लाख बैलेंस लिख देंगे, यहाँ पर भी 2 लाख का 2 लाख बैलेंस लिख देंगे। अब इस 2 लाख का हम सबसे पहले क्या setoff करेंगे? सबसे पहले हम setoff करेंगे इनपुट सीजीएसटी। हमेशा जो आउटपुट सीजीएसटी होता है उसका बैलेंस पहले इनपुट सीजीएसटी के साथ setoff किया जाता है और फिर यदि बचता है तो फिर हम आईजीएसटी के पास जाते हैं। ये बात ध्यान रखना, ठीक है ना बच्चों। मैं यहाँ पर लिख दूंगी minus setoff CGST and SGST.
input. ठीक है, तो CGST कितना दिया है? तीन लाख, और SGST भी कितना दिया है? तीन लाख। जब मैंने माइनस करा तो यहाँ पर एक लाख रुपए बैलेंस बचा, एक लाख बैलेंस बचा, और यहाँ पर भी एक लाख बैलेंस बचा। इसका मतलब क्या है, अभी हमें एक एक लाख रुपए CGST और SGST मार्केट से कलेक्ट करना है, लेकिन भैया यहाँ IGST तो अभी एक लाख पचास हज़ार बचा है ना, तो एक लाख पचास हज़ार में से पहला जो एक लाख है वो मैं पहले किससे setoff करूँगी, क्योंकि पहले सबसे पहले CGST को setoff किया जाता है। तो एक लाख मैंने यहाँ पर CGST के साथ setoff कर दिया, और बचा हुआ पचास हज़ार कहाँ से setoff करूँगी, ये जो मैं SGST है उसके साथ setoff कर दिया, और यहाँ पर लिख दिया set off CGST and SGST against input IGST, input नहीं आउटपुट IGST। ठीक है, अब जब मैं माइनस करूंगी तो यहाँ पर तो नील बैलेंस आ जाएगा, क्योंकि मैंने ये पूरा खत्म कर दिया। एक लाख किसको दे दिए, CGST को दे दिए, और पचास हज़ार किसको दे दिए, ये पचास हज़ार है, पचास हज़ार किसको दे दिए, SGST को दे दिए। तो यहाँ पे तो नील आ गया, लेकिन यहाँ पर अभी भी पचास हज़ार रुपये मुझे बैलेंस लेना बाकी है, कहाँ से, मार्केट से, तो मैं यहाँ पर रिसीवेबल लिख दूंगी। क्लियर हुआ? इस तरह से setoff किया जाता है। आप जब ये पहला क्वेश्चन करेंगे, दूसरा करेंगे, तीसरा करेंगे, धीरे धीरे ये चीज़ के कॉन्सेप्ट आपको और ज़्यादा क्लियर होते चले जाएंगे। इसे नोट कर लीजिए। इसके बाद हम इसकी जनरल एंट्रीज देख लेते हैं। जनरल एंट्री वैसे ही होगी, जो अमाउंट setoff किया है उसकी जनरल एंट्री कर देंगे। तो सबसे पहले हमने क्या setoff किया था, दो लाख पचास हज़ार, तो output IGST account debit to input IGST दो लाख पचास हज़ार। ठीक है मैडम, यहाँ तक तो हमें पता ही है, पहली एंट्री तो बहुत इजी होती है। तो फिर नेक्स्ट एंट्री क्या होगी, output CGST account debit to input CGST। ठीक है, अमाउंट कितना आएगा, दो लाख आएगा। उसी तरह से मैंने SGST को setoff किया था, तो output SGST account debit to input SGST, ये भी दो लाख ही आएगा, क्योंकि ये दोनों दो लाख को हमने setoff किया था ना। अब क्या हुआ था, जो एक लाख पचास हजार अमाउंट बच गया था IGST, उसमें से हमने क्या किया था, एक लाख को CGST के साथ setoff कर लिया था और पचास हजार को S, SGST के साथ setoff कर लिया था। तो उन दोनों की हम क्या करेंगे, एक कंबाइंड एंट्री कर देंगे। क्या, output IGST account debit to input CGST account to input SGST account, एक लाख और पचास हज़ार, एक लाख पचास हज़ार। क्लियर हुआ? चलें नोट कर लें। फिर इसके बाद हम क्या करेंगे, लास्ट वाला जो illustration है टी एस grewal की बुक का, कौन सा illustration 14, उसे देखेंगे। Input GST, output GST, यहाँ पर देखिए बच्चों, पहले आईजीएसटी, सीजीएसटी, एसजीएसटी जैसे हमने पहले के क्वेश्चंस में किया है वैसे ही setoff करेंगे। यहाँ पर आउटपुट आईजीएसटी क्या दिया है सबसे पहले देख लेते हैं। तो आउटपुट आईजीएसटी दिया हुआ है हमारा छः लाख पचास हज़ार, तो मैं यहाँ पर क्या लिख दूंगी, आउटपुट GST में आईजीएसटी, तो छः लाख पचास हज़ार को मैं ब्रैकेट में लिखूंगी, उसी तरह से मैं तीन लाख को ब्रैकेट में लिखूंगी और उसी तरह से यहाँ पर एसजीएसटी को मैं ब्रैकेट में लिखूंगी। अभी तक तो आपको क्लियर हो गया होगा कि हम इसे ब्रैकेट में क्यों शो करते हैं, ठीक है ना। जितना भी पैसा हमारे पास ज़्यादा रहता है वो एज अ लायबिलिटी के तौर पे माना जाता है, चाहे यहाँ पर हो चाहे यहाँ हम बैलेंस करके माइनस करके लिख रहे हो, जब भी वो पैसा हमारे पास रहेगा उसे हम ब्रैकेट में ही शो करेंगे, और यदि हमें मार्केट से वो पैसा कलेक्ट करना रहेगा तो भी हम उसे ब्रैकेट में ही शो करेंगे। चलिए यहाँ पर अब मैंने माइनस क्या करा, setoff करा, input आईजीएसटी कितना दिया है पाँच लाख पच्चीस हज़ार, यहाँ पे डैश लगा दूंगी और इसे जब मैं माइनस करूंगी तो मेरे पास कितना बचेगा एक लाख पच्चीस हज़ार। इसको तीन लाख का तीन लाख ही लिख देंगे नीचे और इसे भी तीन लाख लिख देंगे। आप क्या करेंगे, यहाँ पर ये बैलेंस हो गया, अब मैं माइनस करूंगी setoff CGST and SGST, तो यहाँ दो लाख तीन लाख में से जब मैं माइनस करूँगी दो लाख, यहाँ पे भी तीन लाख में से जब मैं दो लाख माइनस करूँगी तो बैलेंस यहाँ पर मेरा कितना, यहाँ पे तो एक लाख पच्चीस हज़ार ज़्यादा है ही मेरे पास, यहाँ पर भी एक लाख ज़्यादा हो गया और यहाँ पर भी एक लाख ज़्यादा हो गया। इस क्वेश्चन में हमने कलेक्ट ज़्यादा कर लिया है, पे कम किया है, तो हमारे पास पैसा ज़्यादा आ गया है, तो ये सब चीज़ें हमारी क्या हो गई, पेबल हो गई, मतलब ये हमें देना है अभी। ओके, मतलब हमने पैसा कलेक्ट ज़्यादा कर लिया है GST के तौर पे, लेकिन हमें दिया कम है, तो हमको ये सब अभी पेबल है। अब इसकी जनरल एंट्री कैसे करेंगे, मैं यहीं पर कर देती हूँ। इसकी जनरल एंट्री होगी वही output IGST account debit to input IGST। ठीक है मैडम, ये पहली एंट्री हो गई। दूसरी एंट्री हो गई output CGST account debit to output CGST, है ना। पहली एंट्री का अमाउंट कितना आएगा, पाँच लाख पच्चीस हज़ार, दूसरी का आएगा दो लाख और तीसरी भी कैसे होगी? एस जी एस टी की ही एंट्री होगी। तो तीसरी का क्या आएगा? Output S G S T account debit to input S G S T कितना आएगा? दो लाख। क्लियर हो गया। इस तरह से यहाँ पर क्या होगी, ये बनाकर पूरा सॉल्यूशन और जनरल एंट्री पास होनी होती है। अब यहाँ पर हमने सारे illustration कर लिए हैं। इसके जो हमारे जो क्वेश्चन के पीछे टी एस grewal के जो क्वेश्चन आंसर है उसके भी मैं वीडियो अपलोड कर दूंगी। यदि आपको मेरे वीडियोस अच्छे लग रहे हैं तो प्लीज़ मुझे बताइएगा और अपने फ्रेंड्स के साथ भी ज़रूर शेयर कीजिएगा। कोई भी यदि आपको डाउट होता है तो आप मुझसे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं, उसका एक सेपरेट वीडियो मैं आपके लिए लेकर आ जाऊँगी। आज के वीडियो में इतना ही। Thank you.